नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं India News Sports. भारतीय टीम का बुधवार को ऐलान हो चुका है आयरलैंड के खिलाफ जो दो टी ट्वेंटी आए होने हैं उसके लिए। उसमें हम आ, हमें देख हमने देखा कि नया कप्तान भी है, कुछ नए प्लेयर्स की वापसी हुई है, कुछ प्लेयर्स इंजर्ड थे उनकी भी वापसी हुई है और एक किसी प्लेयर को एक मेडन कॉलअप भी मिला है मिला है। लेकिन आप सबने एक चीज़ नोटिस की होगी कि एक प्लेयर का नाम जिसका आईपीएल 2022 में अपनी टीम के लिए बहुत अच्छा प्रदर्शन था उसका नाम नहीं आया और वही प्लेयर उम्मीद जताकर बैठा था कि मेरा नाम आएगा और उसने ट्वीट कर कर अपनी निराशा भी साझा की। मैं बात कर रहा हूँ Rahul Tewatia की। आप देख ही रहे होंगे पीछे उनका उनकी तस्वीर और उन्होंने ट्वीट करा सोशल मीडिया पर यानी ट्विटर पर उन्होंने लिखा कि एक्सपेक्टेशंस हर्ट। इसका साफ साफ ये मतलब है कि जिस तरीके का उन्होंने प्रदर्शन करा इस, इस बार के आईपीएल के लिए और जो जीती हुई टीम इस बार आईपीएल की गुजरात टाइटंस उसके लिए मोस्टली सिंगल हैंडेडली मैचेस उन्होंने जितवाए Rahul Tewatia ने। अगर उनके प्रदर्शन की तरफ देखें तो 16 मैच में 217 रन थे और एक सौ सैंतालीस के स्ट्राइक रेट से उन्होंने पारी खेली। ऐसा भी नहीं कि छोटी मोटी या छोटे मार्जिन से मुकाबले जितवाए, लेकिन काफ़ी बड़े मार्जिन से मुकाबले जितवाए थे। आप देख लीजिए कि 21 गेंदों पर 40 रन जब टीम को चाहिए होते थे तब उन्होंने आकर इतनी बेहतरीन पारी खेलकर सिंगल हैंडेडली गुजरात टाइटंस को मुकाबले जितवाए। और कई बार तो 22-25 गेंदों पर 50 से ऊपर रन भी चाहिए होते थे, सामने वाले नॉन स्ट्राइकर के साथ पार्टनरशिप बिठाकर उन्होंने कई लगातार मुकाबले जितवाए। तो वो उम्मीद लगाकर बैठे थे कि काश मेरा नाम भी आ जाता स्क्वाड में। लेकिन अच्छी बात यह हुई है कि जो स्क्वाड आया उसमें Rahul Tripathi को मेडन कॉलअप मिला है। Rahul Tripathi भी दो साल से उम्मीद लगाए बैठे थे, दो साल से लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे Rahul Tripathi. आईपीएल में सनराइजर्स हैदराबाद के लिए लगभग 400 रन बनाए उन्होंने इस सीजन सनराइजर्स हैदराबाद के लिए, और इसी लगातार मेहनत के बावजूद Rahul Tripathi का नाम आया है। बहुत मुश्किलों से आया है, बहुत कठिन परिश्रम करना पड़ा Rahul Tripathi को। दूसरी तरफ एक चीज़ नई और हुई है कि hardikpandya ने बेहतरीन कप्तानी करी गुजरात टाइटंस के लिए इस सीज़न में और टीम को जितवाया भी। खुद कॉन्फिडेंस अपना बूस्ट करा और प्लेयर्स के पास जा जाकर उनसे बात करी जब प्लेयर्स खुद अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते थे। कप्तान भी नया है और साथ में Sanju Samson को भी वापस वापसी कराई गई है। साथ में दूसरी तरफ अगर हम देखें तो Sanju Samson के साथ साथ इंजर्ड थे काफ़ी टाइम से Suryakumar Yadav, उनकी भी वापसी है। लेकिन एक बड़ी चीज़ ये है कि Rahul जो उम्मीद लगाए बैठे थे उन्होंने ट्वीट करा कि एक्सपेक्टेशंस हर्ट ट्विटर पर। कुछ ही देर बाद ट्वीट करा जब स्क्वाड अनाउंस किया गया BCCI ने, उनका साफ साफ यही मतलब था कि आप उम्मीद मत रखिए, बस अपना परिश्रम या आप प्रेजेंट पे फोकस करते जाइए और अपना हार्डवर्क करते जाइए। तो आप सभी को क्या लगता है कि क्या Rahul Tewatia ने सही कहा या एक्सपेक्टेशंस हर्ट, या Rahul Tewatia का इतना अच्छा परफॉर्मेंस था इस बार के आईपीएल में? और या एक सवाल ये भी उठता है कि Dinesh Karthik ऑलरेडी टीम में है जो आयरलैंड के लिए अनाउंस हुई है और एक फिनिशर के रूप में ही Dinesh Karthik खेलेंगे, उनको पूरी तरीके से अभी जो साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी के मुकाबले हो रहे हैं उसमें भी उनका रोल क्लियर कर दिया गया है कि आप मुकाबले फिनिश करने के लिए ही हैं और ऑब्वियस सी बात है कि जो आयरलैंड टूर होगा उसमें भी उनका रोल ही यही होगा। तो क्या Rahul Tewatia Dinesh Karthik के साथ फिट बैठते? या तो एक चीज़ और एक, एक विकल्प ये भी हो सकता है कि अगर Dinesh Karthik या कोई और प्लेयर इंजर्ड हो जाए, ऐसा हो नहीं, लेकिन अगर ऐसा बाय चांस अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो एक बैकअप के लिए फिनिशर होना चाहिए था। आप सभी को क्या लगता है कि Rahul Tewatia को एज अ फिनिशर टीम में आना चाहिए था? इस बारी का आईपीएल 2022 का परफॉर्मेंस उनका गुजरात टाइटंस के लिए इतना अच्छा था कि उनका लिए नेशनल टीम में उनका चयन होना चाहिए था। आप ये बात को कमेंट सेक्शन में बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।